नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दीपावली आती है तब साफ़ सफाई का काम चलता है और साफ़ सफाई के काम में पंखे की साफ़ सफाई भी हमारी बहुत ही ज़रूरी होती है, क्योंकि आप देखते हो कि गर्मी जाते जाते पंखे का जो कलर है वो किस तरह से चेंज हो जाता है, इसके ऊपर किस तरह से मक्खियाँ कालापन जमा देती है और मिट्टी का कण भी कुछ जम जाते हैं और इन्हें उतारना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो आप देख सकते हैं पंखा बहुत ही ख़राब हो चुका है और इसे साफ़ करना अकेले लेडीज़ के लिए बहुत थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि टेबल पे भी नहीं चढ़ सकते, गिरने का भय रहता है। और नॉर्मली आप देख सकते हो घर के सारे पंखे हैं, जो ये दूसरे वाला पंखा है ये भी बिल्कुल से ख़राब हो गया है, बिल्कुल इसका जो कलर है वो बिल्कुल ख़राब है। और इस तरफ जो होल का पंखा है वो भी बिल्कुल से ख़राब है। तो हम तीनों तीन तीन चार चार जो घर में फ़ैन है उनको कैसे साफ़ करें बिना स्टूल के और बिना किसी साधन के। तो यहाँ पे मैंने लिया, आप देख सकते हो ये एक जो साफ़ी साफ़ करने वाली होती है हमारी वाइपर होता है, उसका डंडा जो वाइपर टूट चुका है इसलिए ये डंडे जो इकट्ठे करके रख देते हैं, कई बार काम आते हैं। तो इस पे इस तरह से रस्से को लपेट दें और यहाँ से इसको पहले किसी कपड़े से बांध दें और उसके बाद में इसके ऊपर भी हम जो है वो कपड़ा लपेट लेते हैं। तो आप कोई भी लोहे की डंडी या नहीं तो लकड़ी भी ले सकते हैं। तो लगभग सात से आठ फीट कोई भी लकड़ी ले जिसे कि हम नीचे खड़े होकर के भी अपने पंखे को अच्छे से साफ़ कर पाएँ। तो ये लगभग छः से सात फीट का जो है वो वाइपर वाला डंडा है और इस पे मैंने इस तरह से रस्से को बांध दिया है। रस्से को इस तरह से कुछ गोल करके बांधें ताकि पंखे को ऊपर और नीचे दोनों साइड से साफ़ किया जा सके, क्योंकि मक्खियाँ ऊपर भी बैठती है और पंखे के ऊपर वो बहुत ही मेल सा जमा देती है, इकट्ठा हो जाता है। तो उन्हें अब हमें साफ़ करना है। अब जो रस्सी ओपन है उसके ऊपर भी हम कोई भी कपड़ा लेंगे, जो भी आपके पास सूती जो साफ़ी का कपड़ा होता है वो ले करके और इस तरह से आप इसको इसके जो रस्से के चारों तरफ लपेट दें। तो इस तरह से गोल गोल हमें पूरे रस्से को कवर कर लेना है। किसी भी सूती कपड़े का आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो गरम बनियान होती है वो लिया है, क्योंकि वो अनयूजेबल थी और फटी हुई थी और उसको हम साफ़ी के रूप में काम में ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको लॉक कर देते हैं और इस तरह से कुछ गोल गोल जो रस्सा है वो तैयार हो जाता है। अब आप इसको पानी में डिप करके और उससे आप जो है फैन साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए ये इस रस्से की सहायता से हम अपने पंखे को साफ़ कर सकते हैं। तो पंखे के अंदर डालेंगे और इससे भी अगर आपको डालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मुझे थोड़ा मुश्किल हुआ, साफ़ तो हो जाता है पर थोड़ा हार्ड होता है, तो मैं आपको एक और इजी तरीका बता देती हूँ। देखिए ये जो होता है वो कलर करने वाला होता है, इस तरह की बुरशें घर पे मिल जाती हैं। तो ये मेरे पास ब्रुश थी तो मैंने इसको लिया है और डंडे का जो बैक साइड होता है उसको इस तरह से इसके अंदर डाल देते हैं। अब ये यहाँ पे टाइट हो गया है बिल्कुल, और अगर टाइट नहीं हो रहा है तो आप किसी भी टेप जो होती है कार्टून पैक करने वाली उससे उसको टाइट कर दें। टाइट करने के बाद आप इसको फिर से सर्फ के पानी में डिप करें और फिर आप फैन को अच्छे से साफ़ करें। तो ये भी बहुत ही अच्छा एक टिप्स है, इससे भी आप नीचे खड़े खड़े ही फ़ैन को साफ़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमारा फ़ैन देख सकते हैं आप, इस तरह से बहुत ही मेल इसके ऊपर चिपका हुआ है। तो अब हम इसको इस तरह से इसके इसकी एक ताड़ी लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से पहले सर्फ का पानी ऐसे कोट करेंगे, थोड़ा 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 करके। आप इस पे जो सर्फ का पानी है, हल्का गर्म पानी है, ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है, हल्का गर्म पानी लेकर के और इसको ताड़ी को एक जगह से इस तरह घुमाते रहे थोड़े थोड़े, और इसको इस तरह से आपको पहले सर्फ के पानी से थोड़ा हल्का हल्का रगड़ते हुए इसको साफ़ करना है। तो आप देख सकते हो मैंने एक ताड़ी को इस तरह से पहले तीन से चार बार पानी लगाया है सर्फ का और उसके बाद इसको हल्का हल्का इस तरह से क्लीन कर लिया है। इसी तरह से इसके ऊपर भी आपको जो सर्फ का हल्का पानी है उसको ऊपर भी लगाना है ताकि ऊपर का जो मेल है वो भी निकल जाए। तो इस तरह से साफ़ करते करते आप देख सकते हो एक ताड़ी बिल्कुल से साफ़ हो गई है। तो आप इस तरह से दो से तीन बार इसको इस तरह से फेरेंगे तो ये बिल्कुल से साफ़ हो जाएगी। और इसी तरह से आप एक एक ताड़ी धीरे धीरे करके सारी साफ़ कर ले। तो आप नीचे खड़े खड़े इसको आसानी से साफ़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको एक ताड़ी को साफ़ करके दिखाया है। क्योंकि हम नीचे खड़े रह करके अगर इसे साफ़ करेंगे तो थोड़ा पंखा जो है वो मूव करेगा, इधर से उधर जाएगा, पर आप इसको इसी से कवर करते रहे और इस पर आपको इस तरह से साफ़ करना है। तो दो से तीन मिनट के अंदर एक ताड़ी साफ़ हो जाती है और एक पंखा पूरा जो पाँच मिनट के अंदर आप साफ़ कर पाएंगे नीचे खड़े ही आसानी से। तो इसी तरह से मैंने घर के जो सारे पंखे हैं पहले सर्फ से साफ़ किए, उसके बाद नॉर्मल क्लीन पानी ले लें और फिर इसको आपको इस तरह से नीचे खड़े खड़े ही ऐसे साफ़ करना है। तो ये मैंने साफ़ पानी लिया है और साफ़ पानी से इसको जो है वो साफ़ कर लेते हैं। सर्फ का पानी लगा करके नहीं छोड़ना है, उसको आपको साफ़ पानी से भी इसी तरह से साफ़ी को साफ़ पानी से धो करके फिर वापस इसको पोंछ लें ताकि ये बिल्कुल से ड्राई हो जाए, एकदम से जो ताड़ी है वो बिल्कुल से शाइनिंग वाली और एकदम क्लीन हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक ताड़ी को बहुत ही अच्छी तरह से पहले सर्फ के पानी से, फिर नॉर्मल जो पानी होता है ठंडा पानी, उससे इसको साफ़ कर लिया है ऊपर नीचे दोनों साइड से। और इसी तरह से पूरे पंखे को और घर के सारे जो पंखे हैं आप धीरे धीरे करके सारे को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। क्योंकि घर पे आज कोई नहीं थे, सब कोई बाहर गए हुए थे, तो मैं अकेली अब घर पे साफ़ सफाई का काम चल रहा है तो क्या किया जाए। तो मैंने ये टिप्स निकाली और मैंने सोचा क्यों नहीं ये वीडियो आपके साथ शेयर किया जाए, तो मैंने इसका भी वीडियो बना लिया।
तो दोस्तों, अभी तक आप नए हो और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कीजिएगा ताकि हमें सपोर्ट मिले। और इसी तरह से जो भी ब्रश हो आपके पास में उस पर आप कपड़ा लपेट करके या नॉर्मली अगर ब्रश से ही साफ़ हो रहा हो तो आप उसी ब्रश की सहायता से नीचे खड़े उसको लकड़ी से बांध करके और पंखे को साफ़ कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपने सारे घर के जो फैंस हैं वो एक दिन में ही साफ़ कर लिए हैं, बहुत एकदम से क्लीन हो गए हैं और नीचे खड़े रह कर के भी हम अपने सारे पंखों को साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मेरे एक रूम का पंखा है, इसको मैंने लगभग पंद्रह मिनट के अंदर पूरा अच्छे से सर्फ और पा, नॉर्मल पानी से साफ़ कर लिया है। इसी तरह से हॉल का और अदरवाइज़ दूसरे कमरों का पंखा भी मैंने इसी तरह से अच्छे से साफ़ कर लिया था। देख रहे हो, बिल्कुल भी कहीं भी कोई भी दाग धब्बा नहीं रहता है, एकदम से क्लीन हो जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो हमारी कैसी लगी, वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें। हमारी वीडियो कितनी यूज़फुल है ये भी हमें ज़रूर बताएं। ये देखिए, बिल्कुल से अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। Thanks for watching. आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।